3 जनवरी 1760 को जगवीरा कट्टाबोम्मन और अरुमुगथम्मल के घर जन्मे veerapandiya kattabomman Tamil Nadu के थूथुकुडी जिले के पंचालंकुरिची गांव में बोम्मू और आथी कट्टाबोम्मन कबीले से थे। यद्यपि अधिकांश ऐतिहासिक लेख 1857 के विद्रोह को अंग्रेजों के खिलाफ भारत में आज़ादी की पहली लड़ाई के रूप में उद्धृत करते हैं, लेकिन वे 18वीं शताब्दी के अंत में तमिलनाडु के एक बहादुर सरदार को नज़रअंदाज करते हैं, जिन्होंने ब्रिटिश पूर्व की संप्रभुता के साथ जुड़ने से इनकार कर दिया था। इंडिया कंपनी और अकेले ही उपनिवेशवादियों के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। 3 जनवरी 1760 को जगवीरा कट्टाबोम्मन और अरुमुगथम्मल के घर जन्मे Veerapandiya katabomman तमिलनाडु के थूथुकुडी जिले के पंचालंकुरिची गांव में बोम्मू और आथी कट्टाबोम्मन कबीले से थे। उनके पिता पलायकर 16वीं और 18वीं शताब्दी के दौरान दक्षिणी भारत में नायक राजवंश द्वारा नियुक्त क्षेत्रीय प्रशासनिक और सैन्य राज्यपालों के एक वर्ग के लिए एक सामंती उपाधि थे, जिनसे Veerapandiya ने 30 वर्ष की उम्र में 47वें पलायकर का पद ग्रहण किया। उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी हिस्सों में खुद को स्थापित कर रही थी और तिरुनेलवेली में एक बेस स्थापित किया गया था। तो फिर अंग्रेज इस क्षेत्र में अपनी पकड़ बनाए रखने में कैसे कामयाब रहे? यह एक सुविचारित कदम था। उन्होंने अरकोट के नवाब को बड़ी रकम उधार दी और मांग की कि इसे नवाब के क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले सभी पलायकरों से करों और लेवी के माध्यम से चुकाया जाए। चूंकि नवाब गंभीर कर्ज में डूबे हुए थे, उन्होंने देखा कि कर वसूली के नाम पर उनके लोगों को अंग्रेजों द्वारा लूटा जा रहा था। Veerapandiya को छोड़कर अन्य सभी पलायकर ने कंपनी के आदेश का पालन किया। वास्तव में अंग्रेज काफी चालाक थे और उन्होंने सभी क्षेत्रीय राजनेताओं के साथ सौहार्दपूर्ण गठबंधन स्थापित करने की कोशिश की, जिन्होंने बदले में Veerapandiya को पूर्व के साथ सहयोग करने और शांति से रहने की सलाह देने की कोशिश की। हालांकि युवा सरदार झुकने वालों में से नहीं थे और उन्होंने अंग्रेजों के सभी प्रकार के दबाव का विरोध किया। उन्होंने खुले तौर पर शासन के खिलाफ अपनी असहमति की घोषणा की और उनके किसी भी उपक्रम में उनका समर्थन करने से इनकार कर दिया। इस क्षेत्र के लिए अंग्रेजों की योजना में एक अवांछनीय तत्व के रूप में उभरकर उन्होंने विद्रोही सरदार को नीचे लाने के लिए विभिन्न षड्यंत्रों पर काम करना शुरू कर दिया। हालांकि वे अपनी योजनाओं में तब तक असफल रहे जब तक ब्रिटिश सेना ने अचानक 1799 में मेजर जे बैनरमैन की कमान के तहत पंचालंकुरिची पर छापा मारने का फैसला नहीं किया। चूंकि पूरा गांव एक मंदिर उत्सव के लिए तिरुचेंदूर में था, इसलिए अंग्रेजों को वीरपांडिया पर अनजाने में हमला करने की उम्मीद थी। लेकिन उन्हें अपने मुखबिरों से हमले की जानकारी पहले ही मिल गई थी और उन्होंने पहले से ही तैयारी कर ली थी। हमले से ठीक पहले बैनरमैन द्वारा भेजे गए दूत के माध्यम से वीरपांडिया को बिना शर्त आत्मसमर्पण करने का आदेश दिया गया था। हम इस धरती के पुत्र हैं। हम प्रतिष्ठा, सम्मान और प्रतिष्ठा के साथ जीते हैं और हम अपनी भूमि की प्रतिष्ठा, सम्मान और गरिमा के लिए अपनी आत्मा को मरने देते हैं। हम विदेशियों के सामने नहीं झुकते। हम मरते दम तक लड़ेंगे। यह संदेश सेना कमांडर को वापस ले जाया गया। वीर पांड्या और उनके लोगों ने किले पर ब्रिटिश सैनिकों के खिलाफ काफी बहादुरी से कब्जा किया, जो उनकी विशेषज्ञता के सामने टिक नहीं सके और उन्हें पीछे हटना पड़ा। हालांकि वीर पांड्या को पता था कि अगर अंग्रेज अपनी तोपें चलाएंगे तो उनका किला हमले का सामना नहीं कर पाएगा। उस रात उसने अपने आदमियों के साथ किला छोड़ दिया और पुदुकोट्टई के पास तिरुक्कलंबुर के जंगलों में शरण ली। उनके ठिकाने के बारे में जानकारी मिलने पर अंग्रेजों ने पुदुकोट्टई के राजा विजया रघुनाथ टोंडिमन को मायावी सरदार का पता लगाने और उसे सौंपने की धमकी दी, अन्यथा इसी तरह के परिणाम भुगतने होंगे। दबाव में आकर उन्होंने अपने सैनिकों को वीर पांड्या का पता लगाने के लिए भेजा, जिसे बाद में 1 अक्टूबर 1799 को कायथार में गिरफ्तार कर लिया गया। पंद्रह दिनों तक चली पूछताछ और एक हास्यास्पद मुकदमे के बाद वीर पांड्या को सार्वजनिक फांसी की सजा सुनाई गई। मृत्यु के सामने भी वह नहीं डिगे और सम्मान, गरिमा और प्रतिष्ठा के अपने आदर्शों पर कायम रहे। उन्होंने अपनी मातृभूमि के अधिकार के लिए भी साहसपूर्वक तर्क दिया और अंग्रेजों को उनके अनैतिक और अवैध कब्जे के लिए धिक्कारा। वीर पांड्या कट्टाबोम्मन को 16 अक्टूबर 1799 को फांसी दे दी गई। इस प्रकार साम्राज्य के खिलाफ पहले ज्ञात विद्रोह का अंत हो गया। महान सरदार के सम्मान में तमिलनाडु राज्य सरकार ने कायथार में एक स्मारक बनवाया, जिसका उद्घाटन 2015 में तत्कालीन मुख्यमंत्री स्वर्गीय जे जयललिता ने किया था। पंचालंकुरिची में उनके पुराने किले के अवशेष भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा संरक्षित हैं।
16 अक्टूबर 1999 को Veerapandiya की फांसी की 200वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में भारत सरकार द्वारा उनकी याद में एक डाक टिकट जारी किया गया था। हर साल तिरुनेलवेली का जिला प्रशासन उनकी जयंती पर पंचालंकुरिची में Veerapandiya कट्टाबोम्मन उत्सव मनाकर किंवदंती और उनके वीरतापूर्ण कार्यों का सम्मान करता है। इसके अलावा विजयनारायण में एक भारतीय नौसेना संचार केंद्र है, जिसका नाम बहादुर स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर आईएनएस कट्टाबोम्मन रखा गया है। उनकी दो सौ अट्ठावनवीं जयंती पर आइए पंचालंकुरिची के बहादुर पलायकर को याद करें, जिन्होंने अंग्रेजों के सामने झुकने से इनकार कर दिया और अपनी मातृभूमि के लिए अपना जीवन बलिदान कर दिया।